Hello Everyone, मैं आनिता आज हम बनाएंगे तंदूरी चिकन तो हम तंदूरी चिकन तो ओवन में नहीं बनाएंगे तो ओवन तूटी के नीचे चिकन अच्छे से धो लेते हैं अब देखो मैंने ब्लीकुछ साबूत चिकन लिया आई है और इसके अंदर है मैंने चक्तु से कट लगा दिये जो अगर इसको हम स्टफिंग करेंगे मसालों से तो अंदर अच्छे से भर जाए है तो पहले इसको अच्छे हमारा धूर चुका है अब सबसे पहले इसके अंदर हम क्या करेंगे प्लेट में लिकार लेंगे अब इसमें पहले नमक लगाएंगे चार तरफ अच्छी तरफ नमक लगा लेंगे अब इसमें नगाएंगे नीबू नीबू अच्छी तरफ निचोड़ देंगे अब नीबू डालके इसको अच्छी तरफ नगड़ देंगे अब एक बर्तल लेंगे इसमें इसको रखेंगे इसमें डालेंगे पानी अब इसमें डालेंगे पानी पानी हमने इतना डालना है जो भीग जाए पूरा अब इसमें थोड़ा सो सिर्का डालेंगे अभी जो मैंने नमक और ये पानी नमक और नीवू लगाया था थोड़ा सिर्का डाला था इससे क्या होगा एक तरी चिकन साफ हो जाएगा और ये इसका बिल्कुत सॉफ्ट हो जाएगा जो हम इसको बेक करेंगे करके अंदर तो बहुत अच्छा बनेगा ये तो इसको हम 20 मिंट के लिए रख देंगे साइड में इतने हम चावल चड़ाएंगे जब तक हमारा चिकन रखा है मैंने भीगो के सिरके के अंदर ये सॉफ्ट भी हो जाएगा और साफ भी जाएगा जब तक हम चावल बनाते हैं इसमें डालेंगे थोड़ा सा नीबू नीबू में ऐसी डाल दूगे निचोड़ूंगी नही और जो यह कटावा नीबू था निचोड़ा था ये भी डाल दूगी तो इस से क्या ओका चावल गलेंगे भी नहीं और खिले-खिले बनाइगे जब तक हमारे चावल होते हैं, जब तक अंदर मेनम्रिनेट करने के लिए धाई लिया है मैंने, ये मैंने 200 ग्राम धाई अब इसमें डालेंगे हम हंदी एक चमच हलजी डाल रही हूँ मिल्स भी ले रही हूँ मैं एक चमच एक चमच मैं गरम मसाला ले रही हूँ दन्या पोडर एक चमच और नमस स्वात के अनुसार अब थोड़ा से मैं चिकन मसाला डाल रही हूँ इसे एक अच्छा फ्लिवर आएगा अब इन सब को मिला लेंगे अच्छे से अब यह मसाला हम बना रहे हैं चिकन को हम इसे ही कोट करेंगी तो इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा तंदुरी चिकन का और अंदर बियानी भरेंगे उसके अदर भी अच्छा फ्लेवर आ जायेगा तो इससे हम कोट करके रखेंगे अब इसको रख जएते हैं इतने मैं प्याज काट लेती हूं जो चावल मैं छोकूंगी तो उसके लिए जैसे चावल फ्राय करके डालने हमनों इसके अंदर प्याज काट लेती हूं थोड़ी सब्जी काट लेती हूं हम इतने प्याज हुच काट लेते हैं जिससे मैं चावल छोकूँगी प्याज से जैसे बिर्यानी बनाते हैं तो उस तरीके से में छोक दूँगी चावल अंदर स्टफिंग करने के लिए तो इसके लिए मैंने 2 प्याज लिए और 1 गाजर लिए और 4 पंच फली लिए फ्राज तो इन सहर से काट रेंगे के अगर आपके सबजी कोई भी साब्ची या पचाना चाह सकते हैं आप सब्जी कोई भी यूज़ कर सकते हैं जो मेरे पास जो थी मैं वह यूज़ कर रही हूँ अगर आप चाव तो बिना छोके भी चावल डाल सकते हैं लेकिन जैसे उबलेवे चावल होते हैं चावल उबाल लिए तो आपको 50% चावल पकाने होते हैं और 50% जैसे हम इसमें चावल स्टफिंग करेंगे तो उसमें पक जाते हैं जो हम इसको बेक करते हैं तो आप इसको बिना उबाले चावल उबाले उसमें धही मिलाया और मसाला मिलाके इसको वैसे भी स्टफिंग कर सकते हैं लेकिन जो छोक के मज़ा आता है चावल करने में चिकन के अंदर उसका अलग ही टेस्ट होता है इसे आप चिकन बिर्यानी खाते है उस तरीक से टेस्ट आता है तो अब इस तरीक से बनाएंगे तो और भी अच्छा लगेगा प्याज काट लिए गाजर और फली अम इसको हम साइड में रखके चिकन को वैरिनेट करेंगे पहले हम इसको पानी में से लिका लेंगे चिकन के अंदर जो हमने धाई वाला मसालत यार किया था अब इसको अच्छी तरह लगा लेंगे हम सब जगे अच्छी तरह कोट कर अंदर भार किकी इसको हाथ से लगाना पड़ेगा तो चार तरफ भरेंगे अच्छी तरीके से जो हमने कट लगाएं इसमें भर लेंगे अच्छे से इसको अच्छे तरीके से कोने कोने में तर यह सारह मसाला लगा देंगे जो हमने कट लगाय थे चोकु से उन यह सब में भर देंगे अच्छी से जब यह रोस्त हौई तो पर भार उनस पर जाए इसके अंदर अंदर भी हाथ डालके सार हो ठाओ ठार के सार भर देंगे अर इसमें मैंने बेसनboysन कुछ यूज़ नहीं करा है मैंने सारा अरस करे किम एक जिलने कोचा करोओर इसमें अब इसको हम 20 मिन के लिए रख देते हैं अभी हमारे चावल पक चुके हैं मैंने 50% चावल पकाई हैं क्योंकि आदे जावाद चावल हमारे चिकर के अंदर पक जाएंगे तो इसको मैंने कच्ची रखे हैं बहुत जादा मतला 50% समझे लो के मतला हलका से हाथ लगा तूड़ जावाद इतने चावल मैंने पकाएं अब इनको पसा लेते हैं तो इस चावल मारे पसा दिये मैंने अब इनको हम फ्राइ कर लेते हैं सबजी के अंदर और प्याज के अंदर सबसे पहले में कडाई चड़ाती हैं गैस चालू कर लेते हैं इसमें एक चमस तेल डालते हैं अब इसमें डालेंगे प्याज प्याज थोड़ा गूल लेते हैं अब प्याज भूल लेते हैं प्याज के साथ ही तो मैंने तेल डाल के कडाई में प्याज और फली और गाजर तीना चीज साथ में डाल दिए यह तीना चीज हमारी साथ-साथ पक जाएं अब इसमें डालूंगी में थोड़ा सा नमक जो हमारी सबजी जल्दी से गल जाएं तो इसमें आदा चमस के करीब अब इसको हम 5 मिट के लिए थोड़ा पकने देंगे इसमे थोड़ा में बिर्यानी मिसाला डाल रहे हूं जो अंदर हमें बिर्यानी का टेस्ट आए चावल के अंदर अब इसको हम चला लेंगे अब थोड़ा इसको पकने देते हैं हम इसमें मसाला कुछ नी डालेंगे बिर्यारी मसाले सी ही बहुत है टेस्ट आजाता है अभी मसाला भून चुका है यह प्याज वगरा सब इसमें पक गई है अब इसमें चावल डाल देते हैं इस चावल हमने बॉइल करके रखे थे अब इस चावल मिला लेके सारे इसे क्या होगा जो हम स्टावल की स्टफिंग करेंगे अंदर बियानी का टेस्ट भी आएगा और तंदूरी चिकन का टेस्ट भी आएगा बहुत छे लगते है ऐसे बनाने में अब इसको दीजर करके चला लेंगे जो सारा हो हमारी सबजी मीक्स हो जाए इसके अंदर इसको पांक मिन के लिए इसरी पकने देंगे जो मसाले का फ्लेवर इसके दाद चली जाए अब जब तक हमारे चावल हो रहे है इतना कुकर चार कर लेंगे गोल वाला और यह पाउंसो लिटर कुकर है और एक छोटी प्लेट लिए ऐसी अब प्लेट के अदर हम क्या करेंग दे प्लेट करते है तो प्लेट करेंगे तो नीचे तक फोल्ड कर देंगे शोट जब रोस्त होता है तो चेकण में सी आउल निकरता है तो वो कुकर बादने जाकर इस पर ही रहें और नीचे ज़ले ना चिकन तो इस पर रखके पक्खाएंगे अब क्या करेंगे कुकर के अंदर हम डालेंगे पानी इतना पानी गरब होने के लिए रख देते कुकर पानी डालके और कुकर पानी उतने ही डालना है जितना हमारा स्टैंड तक रहे पानी ये पानी ज्यादा उपर नहीं आना चाहिए निदे कुकर में फिर चिकन में इस्ट फकर मेंने पाई डाल के और प्लेट भी रख दिये प्लेट में जान रीटी तो मैरी बेटी रख दिये इसके अंदर प्लेट अब इसको मैं गास पर दी तुअ गरम होनी के लिए और चावल भी पक चुके कैं कि पांच मिन्ट हो गए हैं अब ये चावल भी मारे त्यार हो ऐसे उठाके इसके अंदर भरूँगे अच्छे से इसको मैं दवा दवा के भर दूँगी अब इसको मैं क्या करूँगी इसके पैर को ऐसे करके फॉइल पेपर से बादूँगी यह चावल हमारे बाहर ना लिख ले अभी चिकन है चिकन के ऐसे पैर पकड़के दोनों यह फॉइल पेपर लिया है मैंने इस तरीके से किकी के छोड़ तो बाद नहीं सकते तो फॉइल पेपर से बाद नहीं पड़ेंगे तो ऐसे करके टाइट हो जाते हैं बिलकुर और जो बचाव मसाला है बरतर के अंदर वह सारा मिस पर ही डाल देंगे इस चावा ने बचे वे इस पर कवर कर देंगे सारा अच्छी तरीके से अभी कुकर के अंदर चिकन हम रखन देते हैं प्लेट के अंदर तो इसको अराम से रखना पड़ेया कुँकि कुकर मैने गरम कर अधा आप अराम से रखना पड़ेगा इसको अर छीएक हमने पहिंगे प्होड़ा सा यह थोड़ा सा मिलया थोड़ा टाइट तो इस पर यह तो मखял लगाऊंगी यह घीर लगाऊंगी आप कुछ भी लगा सकते हैं जो हमारो चिकन अच्छे सेडोस्ट हो जाए है और अच्छे क्रिश्पी सा हो जाए तो इसको माहंने तेज फिल्म पर रख दिया है और तेज फिल्म पर होने के बाद प्रहेटर तो अब इसको हम रख देते हैं, तो अच्छा सा फ्लिवर आए, तो मखन इसके अपने पीछ लगाएगा, बस हमको इसको उपस डालना है, मखन, अब इसको कड़न कर देते हैं, तेज गैस पर रखा था, अब इसको मैं 20-25 मिंड के लिए, बुकुर सिम गैस पर रखूंगी, जो अंदर से अच्छी तरह चिकन पख भी जाए, और रोस्ट्र भी हो जाए, तो इसको हम रख देते हैं 20-25 मिंड के लिए, अब हमारा चिकन बन के त्यार हो चुका है, अब जब तक ही ठंडा होगा, इसको अतार लेते हैं, डक्कन हटा देते हैं, जो हमारा चिकन ठंडा हो जाए, अब जब तक हम चटनी बना लेते हैं, इसको साथ खाने के लिए, एक बावल में धाई लेंगे, थोड़ा सा, और य चिकन खात खाने के लिए इस तरह खाने से बहुत अच्छी लगती है और इसमें ही हम यह प्याज के पाने छल्ले काटके रखें यह चटनी में डार लेंगे अब आपको मैं छिकन दिखाती हूँ अभी चिकन मना बनária रेडी होचुक है हुकर मैंसे मैं लिकार लिए और यह बहुत कृस्परी भी हो गया है मैं आपको दिखाती हूँ और इसके साथ में रखेते प्यार आपको मैं दिखाती हूँ तोड़ के एक प्रिस व्युक्त्षॉ कॉफ्ट बनाए यह बिल्कुल व्युक्र अराम से टूट रहा है यह देखो जरा सा हास से तोड़ रहे है व्युक्र अराम से टूट रहा है और चावल भी एकदम पक चुके हैं अगर आपको में रेसिपी अच्छी लगे तो इसको लाइक करना ना भूले और मेरे चैनल के साथ बागे